नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेश और मैं आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं उत्तर पाठशाला में। दोस्तों आज है चौदह अगस्त और आज हम करने वाले हैं चौदह अगस्त से रिलेटेड सभी current affairs का डीपली डिस्कशन, जो आपके एग्जाम पर्पस से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप ये वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल उत्तर पाठशाला को सब्सक्राइब करें। आप बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, जिससे चैनल से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। यदि आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो करना चाहते हैं तो हमारे सभी सोशल हैंडल्स के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं चौदह अगस्त की कुछ इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाओं के साथ। चौदह अगस्त अठारह सौ बासठ को बंबई उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी। चौदह अगस्त उन्नीस सौ आठ को इंग्लैंड के फोकस्टोन में पहली सौंदर्य प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था दोस्तों। चौदह अगस्त उन्नीस सौ अड़तीस को बीबीसी की पहली feature film Student of Prague television पर प्रसारित की गई थी। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ही भारत का विभाजन किया गया था और पाकिस्तान नामक एक पृथक राष्ट्र बनाया गया था दोस्तों। और चौदह अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को मोरारजी देसाई पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान पाकिस्तान से सम्मानित किए गए थे। चौदह अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर को बहरीन को एक सौ दस वर्ष के बाद ब्रिटिश शासन से आजादी मिली थी दोस्तों। तो ये थी चौदह अगस्त की कुछ इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं। अब शुरू करते हैं आज के current affairs. हमारा पहला करंट अफेयर है, जल शक्ति मंत्री ने स्वच्छ भारत मिशन अकादमी का शुभारंभ किया है। तो केंद्रीय जल मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत द्वारा स्वच्छ भारत मिशन अकादमी का शुभारंभ किया गया है। एस बी एम एकेडमी को मौजूदा सप्ताह भर के व्यवहार परिवर्तन अभियान गंदगी मुक्त भारत के दौरान लॉन्च किया गया है। एस बी एम अकादमी का शुभारंभ स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के चरण दो का एक महत्वपूर्ण भाग है। यह व्यवहार परिवर्तन सुनिश्चित करने के साथ साथ प्रमुख हितधारकों जैसे स्वच्छ ग्राहियों, पी आर आई सदस्यों, समुदाय आधारित संगठनों, गैर सरकारी संगठनों, एस एच जी आदि के क्षमता निर्माण को बढ़ावा देगा। अगर बात करें स्वच्छ भारत मिशन अकादमी के बारे में तो स्वच्छ भारत मिशन अकादमी फोन आधारित एक अकादमी है और यह साठ मिनट का एक मॉड्यूल ऑफर करती है जो एक आई we are आधारित प्रशिक्षण पाठ्यक्रम है। इस पाठ्यक्रम में खुले में शौच मुक्त स्थिरता, ओ डी एफ एस और साथ साथ ठोस और तरल अपशिष्ट प्रबंधन एस एल डब्ल्यू एम विषयों पर एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है। इसमें चार चैप्टर हैं जिसके प्रत्येक में चैप्टर के अंत में एक बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तरी के साथ चार ऑडियो लेसन भी हैं। यह निःशुल्क है। ऑन डिमांड का उपयोग कभी भी कहीं भी प्रशिक्षण पाठ्यक्रम जैसे जिसमें उच्च गुणवत्ता और मानकीकृत सामग्री शामिल है। यह लाभार्थियों के साथ बातचीत की गुणवत्ता में सुधार करने के लिए जानकारी के साथ साथ पारस्परिक संचार कौशल को भी बढ़ाएगा। नेक्स्ट करंट अफेयर है, प्रधानमंत्री मोदी ने पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान के लिए एक मंच का शुभारंभ किया है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान के लिए प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। यह नया प्रत्यक्ष कर सुधारों की यात्रा की ओर भी और भी आगे ले जाएगा और ईमानदार करदाताओं को सुरक्षित भी करेगा। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर board C B D T द्वारा प्रत्यक्ष करों में कई बड़े कर सुधार किए गए हैं। इन सुधारों में कॉरपोरेट टैक्स की दरों में तीस प्रतिशत से बाईस प्रतिशत तक की कटौती, लाभांश वितरण कर को समाप्त करना और साथ ही नई विनिर्माण इकाइयों के लिए दरों में पंद्रह प्रतिशत तक की कमी शामिल है। सुधारों में प्रत्यक्ष कर विवाद से विश्वास अधिनियम दो हज़ार बीस भी शामिल है, जिसके तहत वर्तमान में विवादों को निपटाने के लिए घोषणा दायर की जा रही है और हाल ही में शुरू की गई दस्तावेज पहचान संख्या डीन के जरिए आधिकारिक संचार में अधिक पारदर्शिता लाना भी इन पहलों में शामिल है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पारदर्शी कराधान ईमानदार का सम्मान के लिए मंच का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट करंट अफेयर है, छत्तीसगढ़ सरकार ने इंदिरा वन मितान योजना का शुभारंभ किया है। तो दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा इंदिरा वन मितान योजना शुरू की गई है। इस नई योजना का लक्ष्य राज्य के वनवासियों को आत्मनिर्भर बनाना है। इस योजना के तहत सरकार राज्य के आदिवासी क्षेत्रों के दस हजार गांवों में युवाओं के समूह बनाएगी और वे भी वन आधारित आर्थिक गतिविधियों का संचालन करने के लिए जिम्मेदार होंगे। इन आर्थिक गतिविधियों से वनवासियों के लिए स्वरोजगार के अवसर पैदा होंगे। इस योजना के तहत छत्तीसगढ़ सरकार ने अनुसूचित क्षेत्रों में उन्नीस लाख परिवारों को युवा समूहों के माध्यम से कवर करने की योजना बनाई है। ये समूह पेड़ों का प्रबंधन भी करेंगे और वन क्षेत्रों में पेड़ों से वनोपज एकत्र करेंगे। इसके अलावा वे वन उपज की सही कीमत सुनिश्चित करने के लिए वन उपज की खरीद की भी व्यवस्था करेंगे। तो छत्तीसगढ़ सरकार ने इंदिरा वन मितान योजना का शुभारंभ किया है। तो ये रहा दोस्तों मैप में छत्तीसगढ़। बात करें छत्तीसगढ़ की तो छत्तीसगढ़ भारत का एक राज्य है। इसका गठन एक नवंबर दो हज़ार को हुआ था और यह भारत का छब्बीसवां राज्य है। पहले यह मध्य प्रदेश के अंतर्गत था। कहते हैं किसी समय इस क्षेत्र में छत्तीसगढ़ थे, इसलिए इसका नाम छत्तीसगढ़ पड़ा। परंतु गणों की संख्या में वृद्धि हो जाने पर भी नाम में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। छत्तीसगढ़ भारत का एक ऐसा राज्य है जिसे महतारी यानी कि मां का दर्जा दिया गया है। भारत में दो क्षेत्र ऐसे हैं जिनका नाम विशेष कारणों से बदला गया है। एक तो मगध, जो बौद्ध विहारों की अधिकता के कारण बिहार बन गया, और दूसरा दक्षिण कौशल, जो छत्तीसगढ़ों को अपने में समाहित रखने के कारण छत्तीसगढ़ बन गया। किंतु ये दोनों ही क्षेत्र अत्यंत प्राचीन काल से ही भारत को गौरवान्वित करते हैं। छत्तीसगढ़ तो वैदिक और पौराणिक काल से ही विभिन्न संस्कृतियों के विकास का केंद्र रहा है। यहाँ के प्राचीन मंदिर तथा उनके भग्नावशेष इंगित करते हैं कि यहाँ पर वैष्णव, शैव, शाक्त, बौद्ध संस्कृतियों का विभिन्न कालों में प्रभाव रहा है।
एक संसाधन संपन्न राज्य यह देश के लिए बिजली और इस्पात का एक स्रोत है, जिसका उत्पादन कुल स्टील का पंद्रह प्रतिशत है। छत्तीसगढ़ भारत में सबसे तेजी से विकसित राज्यों में से एक है। छत्तीसगढ़ की राजधानी है दोस्तों रायपुर, जिसे नवा रायपुर अटल नगर के नाम से भी जाना जाता है और रायपुर ही यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है। यहाँ की राजभाषा है दोस्तों हिंदी और छत्तीसगढ़ी। और छत्तीसगढ़ का गठन हुआ था एक नवंबर दो हज़ार को और छत्तीसगढ़ के वर्तमान राज्यपाल हैं अनुसुईया उइके और वहां के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। कौन है दोस्तों? भूपेश बघेल। और वहां का जो विधानमंडल है वो एक सदनी विधानमंडल है, जिसमें जो विधानसभा की सीटें हैं वो हैं नब्बे सीटें। और भारतीय संसद के लिए यहाँ से राज्यसभा में पांच सीटें हैं और लोकसभा के लिए यहाँ से ग्यारह सीटें हैं दोस्तों। और जो छत्तीसगढ़ का उच्च न्यायालय है वो है छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय बिलासपुर। नेक्स्ट current अफेयर है, स्काई रूट एरोस्पेस ने upper stage rocket engine Raman का सफल परीक्षण किया है। तो एक space tech startup Skyroot Aerospace ने एक अपर स्टेज के रॉकेट इंजन रमन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। इसके साथ स्काई रूट एरोस्पेस एक होम ग्रेन रॉकेट इंजन बनाने की क्षमता दिखाने वाली पहली भारतीय निजी फर्म बन गई है। रमन एक three D printed rocket engine है, जिसका नाम नोबेल पुरस्कार विजेता सी वी रमन के नाम पर रखा गया है। स्काई रूट एरोस्पेस ने जल्द ही अपने पहले रॉकेट को लॉन्च करने की उम्मीद जताई है, जो दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक दो सौ पचास से सात सौ किलोग्राम के उपग्रह को पृथ्वी की निचली कक्षा में पहुंचा सकता है। जून दो हज़ार बीस में अंतरिक्ष में निजी कंपनी की भागीदारी को केंद्रीय कैबिनेट की मंजूरी के बाद निजी संस्था के लिए अब ये संभव हो गया है। तो स्काई रूट एरोस्पेस जो एक स्टार्टअप कंपनी है, उसने एक upper stage rocket engine Raman का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है दोस्तों। नेक्स्ट current अफेयर है, गुजरात सरकार ने मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना शुरू की है। तो गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी द्वारा मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना को शुरू करने की घोषणा की गई है। यह योजना वर्तमान खरीफ सीजन के मद्देनजर की गई है, जिसमें राज्य की सभी किसानों को कवर किया जाएगा। इस योजना के लिए किसानों को कोई प्रीमियम या पंजीकरण प्रक्रिया का भुगतान नहीं देना होगा। मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना मौजूदा फसल बीमा योजना की जगह लेगी। इस तरह जिन किसानों ने पहले से ही मौजूदा योजना के लिए प्रीमियम का भुगतान किया है, उन्हें धनवापसी मिलेगी। पिछली योजना की तुलना में आदिवासी किसान भी इस योजना का हिस्सा होंगे, जिसमें उन्हें बाहर रखा गया था। तो गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने किसान सहाय योजना शुरू करने की घोषणा की है। तो ये रहा दोस्तों मैप में गुजरात। और बात करें गुजरात की, तो गुजरात पश्चिमी भारत में स्थित एक राज्य है। इसकी उत्तरी पश्चिमी सीमा, जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है, पाकिस्तान से लगी है। राजस्थान और मध्य प्रदेश इसके क्रमशः उत्तर एवं उत्तर पूर्व में स्थित राज्य हैं। महाराष्ट्र इसके दक्षिण में है।
अरब सागर इसकी पश्चिमी दक्षिणी सीमा बनाता है। इसकी दक्षिणी सीमा पर दादर एवं नगर हवेली है। इस राज्य की जो राजधानी है दोस्तों वो है गांधीनगर और गांधीनगर राज्य के प्रमुख व्यावसायिक केंद्र अहमदाबाद के समीप स्थित है। कच्छ, सौराष्ट्र, काठियावाड़, हालार, पांचाल, गोहिलवाड़, झालवाड़ और गुजरात उसके प्रादेशिक सांस्कृतिक अंग हैं। उनकी लोक संस्कृति और साहित्य का अनुबंध राजस्थान, सिंध और पंजाब, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के साथ है। विशाल सागर तट वाले इस राज्य में इतिहास युग के आरंभ होने से पूर्व ही अनेक विदेशी जातियां थल और समुद्र मार्ग से आकर स्थायी रूप से बसी हुई हैं। इसके उपरांत गुजरात में अट्ठाईस आदिवासी जातियां हैं। जन समाज के ऐसे वैविध्य के कारण इस प्रदेश को भांति भांति की लोक संस्कृतियों का लाभ मिला है। गुजरात की राजधानी है दोस्तों वो है गांधीनगर और गुजरात का सबसे बड़ा जो शहर है वो है अहमदाबाद और वहाँ की जो राजभाषा है वो है गुजराती। और गुजरात का गठन हुआ था एक मई उन्नीस सौ साठ को और गुजरात के राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत और वहाँ के मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी। और जो गुजरात का विधानमंडल है वो है एक सदनीय विधानमंडल, जिसके विधानसभा में सीटें हैं एक सौ बयासी सीटें और वहां से राज्यसभा के लिए ग्यारह सीटें हैं और लोकसभा के लिए वहां से छब्बीस सीटें हैं दोस्तों। नेक्स्ट करंट अफेयर है, मुंबई ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है। तो मुंबई का दादर ट्रैफिक सिग्नल और साइनेज पर महिलाओं के प्रतीक का इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है। बृहन्मुंबई नगर निगम द्वारा ट्रैफिक सिग्नल पर वुमेन प्रतीक को प्रदर्शित किया गया है, जो इस पुरुष प्रधान समाज में लिंग समानता और बदलाव को दर्शाते हैं। तो मुंबई ट्रैफिक सिग्नल पर फीमेल आइकन इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर बना है और मुंबई है महाराष्ट्र की राजधानी। तो ये रहा दोस्तों मैप में महाराष्ट्र। बात करें महाराष्ट्र की तो महाराष्ट्र भारत का एक राज्य है जो भारत के दक्षिण मध्य में स्थित है। इसकी गिनती भारत के सबसे धनी एवं समृद्ध राज्यों में की जाती है। महाराष्ट्र शब्द संस्कृत का है जो दो अक्षरों से मिलकर बना है, महा तथा राष्ट्र। इसका अर्थ होता है महान देश। यह नाम यहाँ के संतों की देन है। इसकी राजधानी है दोस्तों मुंबई, जो भारत का सबसे बड़ा शहर और देश की आर्थिक राजधानी के नाम से जानी जाती है। और यहाँ का पुणे शहर भी भारत के बड़े महानगरों में गिना जाता है। यहाँ का पुणे शहर भारत का छठवां सबसे बड़ा शहर है। महाराष्ट्र की राजधानी है दोस्तों मुंबई और महाराष्ट्र का गठन किया गया था दोस्तों एक मई उन्नीस सौ साठ को और एक मई को महाराष्ट्र दिवस के नाम से जाना जाता है। और यहाँ छत्तीस जिले हैं और यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो हैं भगत सिंह कोश्यारी और वहाँ के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उद्धव ठाकरे। और वहाँ की जो विधायिका है वो द्विसदनात्मक विधायिका है, जिसमें विधान परिषद में अड़हत्तर सीटें हैं और विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं दोस्तों। नेक्स्ट करंट अफेयर है, पेटीएम ने भारत का पहला pocket Android P O S device launch किया है। तो पेटीएम ने भारत में कॉन्टैक्टलेस और पेमेंट के लिए भारत का पहला pocket Android P O S device Paytm all in one portable Android smart P O S launch किया है। यह भारत में लॉन्च किया अपनी तरह का पहला ऐसा एंड्रॉयड आधारित डिवाइस है जो देश में वर्तमान में उपलब्ध पोर्टेबल लिनक्स आधारित पीओएस उपकरणों की तुलना में बहुत अधिक शक्तिशाली है। यह बड़ी संख्या में लघु और मध्यम उद्यमों को डिजिटल बनाने और सशक्त बनाने का एक प्रयास है। कंपनी का लक्ष्य अगले कुछ महीनों के भीतर दो लाख से अधिक उपकरणों को जारी करना है, जो प्रति माह बीस मिलियन से अधिक लेन देन को सक्षम बनाएगा। अब पेटीएम ने लॉन्च किया है एंड्रॉयड पीओएस डिवाइस। अब इस डिवाइस के बारे में अगर हम बात करें तो इसे जीएसटी बिल जनरेट करने और सभी लेन देन और उनका निपटान का प्रबंधन करने के लिए पेटीएम फॉर बिजनेस ऐप के साथ एकीकृत किया गया है। इसके अलावा बिजनेस ऐप के लिए पेटीएम व्यापारियों को कई व्यापारिक सेवाओं और वित्तीय समाधानों जैसे कि ऋण बीमा और बिजनेस खातों की बिक्री सहित अपनी सभी लेन देन के डिजिटल लेजर जैसे उधार, कैश और कार्ड का प्रबंधन करने में सक्षम बनाएगा। इसमें ऐप पर एक मॉल शॉप का विकल्प भी है जो Paytm all in one Q R एकीकृत उपयोगिता आइटम जैसे sound box, calculator, power bank, घड़ी, पेन स्टैंड और रेडियो की पेशकश करती है। यह पेमेंट फेल ना हो इसके लिए four G SIM card, wifi और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी पर यह कार्य करेगा। इस डिवाइस का वजन एक सौ तिरसठ ग्राम, मोटाई बारह मिलीमीटर और इसमें चार दशमलव पाँच इंच की टच स्क्रीन लगा है। यह एक शक्तिशाली प्रोसेसर, पूरे दिन की बैटरी लाइफ और क्यू आर कोड को स्कैन करने के लिए एक इनबिल्ट कैमरा और तुरंत भुगतान की प्रक्रिया के साथ आता है। यह बिलिंग, भुगतान और ग्राहक प्रबंधन के लिए क्लाउड आधारित सॉफ्टवेयर सहित कई उद्योग प्रथम सुविधाओं और सेवाएं प्रदान करने का दावा करता है। अब इस पीओएस डिवाइस को जारी किया है पेटीएम ने। बात करें पेटीएम की तो पेटीएम एक भारत की ई कॉमर्स शॉपिंग वेबसाइट है जिसका उद्घाटन दो हज़ार दस में किया गया था। एक सौ सत्तानवे कम्युनिकेशन इसकी मातृ कंपनी है जो शुरू में मोबाइल और डी टी एच रिचार्ज पर आकर्षित किया करती थी। कंपनी का मुख्यालय नोएडा भारत में है। यह धीरे धीरे बिजली के बिल, गैस बिल, साथ ही साथ विभिन्न पोर्टलों की रिचार्जिंग और बिल भुगतान प्रदान करती है। पेटीएम ने दो हज़ार बारह में भारत के ई कॉमर्स बाजार में प्रवेश किया। फ्लिपकार्ट, अमेजन और स्नैपडील के कारोबार की तरह सुविधाओं और उत्पादों को उपलब्ध कराने लगी। दो हज़ार पंद्रह में इसने बस यात्रा टिकट बुकिंग को जोड़ा। पेटीएम के जो संस्थापक हैं दोस्तों वो हैं विजय शेखर शर्मा और जो पेटीएम का मुख्यालय है वो है नोएडा, उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट करंट अफेयर है, फोर्ब्स मैगजीन ने साल दो हज़ार बीस के सबसे महंगे एक्टर्स की सूची जारी की है। तो जो फोर्ब्स पत्रिका है ने the highest paid actors of twenty twenty यानी साल दो हज़ार बीस के सबसे महंगे एक्टर्स की सूची जारी की है। बॉलीवुड अभिनेता अक्षय कुमार वर्ष दो हज़ार बीस के शीर्ष दस दुनिया के सबसे अधिक कमाई वाले अभिनेताओं की सूची में अपनी कुल कमाई अड़तालीस दशमलव पाँच मिलियन डॉलर के साथ शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय स्टार हैं। इस सूची में अक्षय कुमार को छठे स्थान पर रखा गया है। उनकी अधिकांश आय का हिस्सा उत्पादों के विज्ञापनों से आया है। यह सूची एक जून दो हज़ार उन्नीस और एक जून दो हज़ार बीस के बीच की कमाई को ध्यान में रखकर जारी की गई है। इस सूची में दूसरे वर्ष रेसलर से फिल्म स्टार बने ड्वेन जॉनसन ने टॉप किया है, जिनकी कुल कमाई सतासी दशमलव पांच मिलियन डॉलर है। जॉनसन को उनके रिंग नाम the rock के नाम से भी जाना जाता है। बात करें फोर्ब्स पत्रिका ट्वेंटी ट्वेंटी की सूची में शीर्ष छह सबसे अधिक कमाई वाले अभिनेताओं की, तो इसमें सबसे पहले नंबर पे हैं ड्वेन जॉनसन, दूसरे नंबर पे हैं रेयान रेनॉल्ड्स, थर्ड नंबर पे हैं मार्क वेलबर्ग और फोर्थ नंबर पे हैं बेन एफ्लेक और फिफ्थ नंबर पे हैं विन डीजल और सिक्स नंबर पे हैं Akshay Kumar. Next current affair है, रेलवे स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर स्वच्छता सप्ताह अभियान चला रहा है दोस्तों। तो भारतीय रेलवे स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में दस अगस्त से स्वच्छता सप्ताह मना रहा है। स्वच्छता सप्ताह के दौरान एक विशेष सफाई अभियान चलाया जाएगा, जिसमें रेलवे परिसर के पास पटरियों, स्टेशन, कार्यालयों, कॉलोनियों, कार्यस्थलों, स्टेशन के किनारे और अन्य क्षेत्रों की सफाई पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा। इस स्वच्छता अभियान के अन्य कचरे के साथ साथ प्लास्टिक कचरे के संग्रह पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। इसके अतिरिक्त रेल मंत्रालय ने स्टेशनों, ट्रेनों, वाटर वेडिंग पॉइंट्स, शौचालयों के साथ साथ नालियों की गहन सफाई पर भी ध्यान देने की घोषणा की है। साथ ही रेलवे के रेलवे कर्मियों, यात्रियों और आम जनता से ट्रेनों, स्टेशनों और पटरियों को साफ रखने का आग्रह किया है। तो रेलवे ने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर स्वच्छता सप्ताह अभियान चलाया है दोस्तों। next current affair है, जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री का पदक दो हज़ार बीस से पुलिस कर्मियों को सम्मानित किया गया है दोस्तों। तो साल दो हज़ार बीस में कुल एक सौ इक्कीस पुलिस कर्मियों को जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री के पदक से सम्मानित किया गया है। जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री के पदक का उद्देश्य अपराध की जांच के उच्च प्रोफेशनल मानकों को बढ़ावा देना और जांच अधिकारियों द्वारा जांच में इस तरह की उत्कृष्टता की पहचान करना है। जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री के पदक प्राप्त करने वाले विजेताओं पुलिस कर्मियों की संरचना इस प्रकार है। इसमें पंद्रह पुलिसकर्मी केंद्रीय जांच ब्यूरो सी बी आई से हैं, दस पुलिसकर्मी मध्य प्रदेश पुलिस से हैं, दस पुलिसकर्मी महाराष्ट्र पुलिस के हैं, आठ पुलिसकर्मी उत्तर प्रदेश पुलिस से हैं, सात पुलिसकर्मी केरल पुलिस से हैं और सात पुलिसकर्मी पश्चिम बंगाल पुलिस से हैं। दोस्तों जांच में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री के पदक प्राप्त करने वाले पुलिसकर्मियों की सूची में इक्कीस महिला पुलिस अधिकारी भी शामिल हैं। तो जांच की उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री पदक दो हज़ार बीस से कुल एक सौ इक्कीस पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया है दोस्तों। और वर्तमान हमारे गृह मंत्री कौन है दोस्तों? वो हैं Amit Shah. Next current affair है, जाने माने खेल पत्रकार जी के मेनन का निधन हो गया है। तो ये थे दोस्तों जाने माने खेल पत्रकार जी के मेनन जिनका निधन हो गया है। तो वरिष्ठ खेल पत्रकार जी के मेनन का निधन हो गया है। उन्होंने इंडियन एक्सप्रेस और the times of India के साथ काम किया और उन्नीस सौ नब्बे के दशक की शुरुआत में अपने फ्रीलांस करियर को अलविदा कह दिया। उन्होंने क्लब स्तर पर क्रिकेट खेला और मध्य मुंबई के दादर में शिवाजी पार्क जिमखाना के एक सक्रिय सदस्य थे। वह उन्नीस सौ बावन से तिरपन की बॉम्बे यूनिवर्सिटी टीम के प्रबंधक थे, जिसने बेंगलुरु में फाइनल में दिल्ली को हराकर रोहिंटन बेरिया ट्रॉफी जीती थी दोस्तों। तो जाने माने खेल पत्रकार जी के मेनन का निधन हो गया है। नेक्स्ट current अफेयर है, प्रकाश जावड़ेकर ने कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक का विमोचन किया है। तो केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक के ई संस्करण का अनावरण किया है। इस पुस्तक में एम वेंकैया नायडू के भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में तीन साल का कार्यकाल को बताया गया है। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने ग्यारह अगस्त दो हज़ार बीस को अपने पद पर तीन साल पूरे कर लिए हैं। बात करें किताब के बारे में तो कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग जो किताब है उसमें उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के भाषणों का संकलन है। दो सौ पचास से अधिक पृष्ठों की यह पुस्तक इस कड़ी की तीसरी पुस्तक है जिसे प्रकाशन विभाग द्वारा प्रकाशित किया गया है। इसमें राज्यसभा के उपाध्यक्ष और अध्यक्ष के रूप में उनके प्रयासों और परिणामों की एक झलक मिलेगी। इसके अलावा पुस्तक का प्रिंट कॉफी टेबल संस्करण भी केंद्रीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह द्वारा जारी किया गया था। तो प्रकाश जावड़ेकर ने कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग नामक पुस्तक का विमोचन किया है। अब बात करें कल की वीडियो के क्वेश्चन की, तो हमारी कल की वीडियो का क्वेश्चन था विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया गया है, और इसका सही उत्तर था दोस्तों दस अगस्त को। तो जी हाँ दोस्तों, दस अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया गया है और इसका सही आंसर देने वालों के नाम है ज्योति भट्ट, सुजीत मंडल और साक्षी आर्या। अब बात करते हैं हमारे आज की वीडियो के क्वेश्चन की। हमारी आज की वीडियो का क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश भारतीय सैनिकों के लिए युद्ध स्मारक का निर्माण करेगा? आपके ऑप्शन है अमेरिका, बांग्लादेश, भूटान और म्यांमार। आपको अपना आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो दोस्तों, हर रविवार सुबह ग्यारह बजे उत्तर पाठशाला आप लोगों के लिए एक रिवीजन प्लेटफॉर्म लेकर आता है, जिसमें हम वीकली current affairs पर आधारित एक क्विज ऑर्गेनाइज कराते हैं, जिसमें वीकली टॉप फिफ्टी एम सी क्यू हम आपको लिए लेके आते हैं। तो वीकली current affairs के रिवीजन के लिए आप उस क्विज में हिस्सा जरूर लीजिएगा। दोस्तों दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर हमारे लिए आपके कोई सुझाव हो तो आप अपने सुझाव भी हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, that's all for today, thank you, till next video.